पचपौली थाना क्षेत्र में बुधवार को दिन दहाड़े हुई हत्या की वारदात में शामिल तीन आरोपियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है, जिनमें एक नाबालिग भी शामिल है। युवती को लेकर हुए विवाद में इन चारों ही आरोपियों ने मिलकर एक अपराधी को मौत की घाट उतार दिया था।
मृतक बारसे नगर निवासी 22 वर्षीय अभिनव उर्फ शैंकी महेंद्र भोयर है। शैंकी के खिलाफ कई आपराधिक मामले दर्ज है। कथित आरोपियों में परिसर में ही रहने वाला 23 वर्षीय कशिश आनंद महाजन, सोनू उर्फ गुलिया मारसुरकर और विनीत का समावेश है। आरोपियों का भी क्रिमिनल रिकॉर्ड है। किसी युवती से संबंध को लेकर मृतक शैंकी का कशिश के साथ विवाद चल रहा था। दोनों के बीच कहासुनी और हाथापाई भी हुई थी। कुछ दिन पहले भी आरोपियों ने शैंकी पर चाकू से हमला किया था, लेकिन वह बच गया था। कशिश जानता था कि शैंकी उसके लिए खतरनाक हो सकता है। उस पर कई आपराधिक मामले दर्ज है, इसलिए उसने योजनाबद्ध तरीके से शैंकी को रास्ते से हटाने का प्लान बनाया। बुधवार को दोपहर दो बजे के दौरान शैंकी घर के पास ही चाय पीने गया था। चाय टपरी के सामने ही तीनों आरोपियों ने उसे घेर लिया। चाकू से पेट, छाती, गर्दन, हाथ और पैर पर कई वार किए। उसे मौत के घाट उतारने के बाद आरोपी फरार हो गए। स्थानीय नागरिकों ने घटना की जानकारी पुलिस को दी। खबर मिलते ही पांचपावली के थानेदार वैभव जाधव अपनी टीम के साथ मौके पर पहुंचे। पंचनामा कर शैंकी का शव पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया। पुलिस ने आरोपियों की तलाश शुरू की और उन्होंने कनान के देवला पार परिसर से गिरफ्तार किया।
अ, अभिनव उर्फ शांकी भोयर हा मयत असून याची हत्या झालेली होती. यामध्ये कशिश महाजन व सोनव उर्फ गुल्लू मासुरकर व एक विधी संघर्षग्रस्त बालक आहे. तो काल रोजी डी बी पथकाच्या मदतीने कंदान परिसरातून त्यांना ताब्यात घेण्यात आलेला आहे. अ, त्यांच्याकडे चौकशी केली असता कशिश महाजन व जो मयत आहे यांच्या दोघांच्या मैत्रिणीमधून त्यांचा जुना वाद होता, त्यातून ही हत्या झालेली आहे असं तपासांती निष्पन्न होत आहे. नमूद आरोपी त्यांना ताब्यात घेतलेलं असून आज रोजी मान्य न्यायालयासमक्ष त्यांना हजर करून अधिक तपास करीत आहोत. नाही तर आत्ता तर आरोपीच्याकडून अशी माहिती मिळते की ह्या दोघांची कॉमन मैत्रीण होती. त्या मैत्रिणीवरून यांचा जवळजवळ एक वर्षापासून किरकोळ वादविवाद होत होता अशी प्राथमिक माहिती मिळत आहे. अधिक तपास चालू आहे. अ, हत्येच्या वेळी त्यांचा काही असा वादविवाद झालेला नव्हता. अ, जो मयत आहे तो एक पानठेल्यावर सॉरी चाय टपरीवर चहा पिण्याकरता गेला होता. त्यावेळी आरोपी त्या ठिकाणी आले व त्यांनी त्याच्यावर हमला करून हत्या केली. त्यातील एक जो कशिश महाजन म्हणून आरोपी आहे, यापूर्वी त्या त्याने मैताला मारहाण केली होती. त्याबाबत तीनशे चोवीस भादवी अंतर्गत गुन्हा दाखल होता. मृतक पण हा आपल्या अभिलेखावरील आरोपी आहे. त्याच्यावर पण हत्या, जबरी चोरी इत्यादी प्रकारचे गुन्हे दाखल आहेत.
आपको बता दें कि मृतक शैंकी आपराधिक गतिविधियों में सक्रिय था। वर्ष 2019 में उसे तड़ीपार भी किया गया था। जुलाई 2020 में शैंकी ने तड़ीपार रहते हुए परिसर में तलवार के साथ उत्पात मचाया था। उस समय तहसील पुलिस ने उसे गिरफ्तार किया था। पिछले कुछ समय से वह अपराध से दूर हो गया था। मेयो अस्पताल के समीप एक रेस्टोरेंट में वेटर का काम कर रहा था। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अक्सा अंसारी की रिपोर्ट।